Good morning viewers, welcome in your history class. आज क्लास ट्वेल्थ के हिस्ट्री के फर्स्ट चैप्टर का एक नया टॉपिक हम पढ़ने जा रहे हैं। ये टॉपिक है इंडस वैली पीपल्स का सोशो economic status. Harappa सभ्यता के जो लोग हैं उनका सामाजिक और आर्थिक जीवन कैसा था, क्या उसमें भिन्नताएँ मौजूद थी अथवा एक समानता थी। तो आइए हम इसको स्टडी करते हैं। हम देखने जा रहे हैं सामाजिक और आर्थिक जीवन। क्या सामाजिक आर्थिक विभिन्नताएँ मौजूद थी? इसका क्या अभिप्राय है? इसका यह अभिप्राय है कि क्या समाज में सभी लोगों को एक समान महत्व मिलता था या समाज में किसी को अधिक प्रतिष्ठा प्राप्त थी और किसी को सामान्य, या इकोनॉमिक दृष्टि से क्या रिसोर्सेज पर सबका इक्वल राइट्स था या कोई बहुत अमीर था, कोई मध्यम था और कोई सामान्य। तो आइए इनको जानने के लिए हिस्टोरियंस जो हैं वो दो विधियों का, टू मेथड्स को यूज़ करते हैं और एक कंक्लूजन पे पहुंचते हैं। तो आइए, पहले विधि है शवाधानों का अध्ययन, स्टडी ऑफ बुरिल्स। शवाधानों से क्या अभिप्राय है? हड़प्पा के जो लोग हैं उनकी मृत्यु के बाद उन्हें ज़मीन में दफनाया जाता था। मृतक के शव के साथ अनेक वस्तुएं भी दफनाई जाती थी। तो खुदाई में पुरातत्वविदों को ऐसी ही अनेक वस्तुएं मिली हैं जिनके आधार पे वो कुछ निष्कर्ष पे पहुंचे हैं। तो आइए, पहला तरीका जो है शवाधानों का अध्ययन, हम उसके बारे में स्टडी करते हैं। शवाधानों के अध्ययन में बताया है कि जनरली जो मृतक है उसे गर्त में दफनाया जाता था, मीन्स ज़मीन में खड्डा बनाकर, जिस तरह से आज हम ज़मीन में खड्डा बनाते हैं, आ, कुछ लोगों के जलाने का प्रचलन है, अलग-अलग तरीके से ये अंतःकरण किया जाता है। तो हड़प्पा में भी कई तरह का अंतःकरण प्रचलित था, जिसमें से एक था कि मृतक के शरीर को ज़मीन में गड्ढा खोद के दफनाया जाता था और जनरली इसका डायरेक्शन होता था उत्तर से दक्षिण दिशा। तो ये क्वेश्चन वन मार्क्स में पूछा जा सकता है, आपको पता होना चाहिए। और इनकी जो स्ट्रक्चर थी, इनकी जो बनावट थी, कंस्ट्रक्शन था, वो एक जैसा नहीं था, वो डिफरेंट डिफरेंट था, भिन्न भिन्न। यानी कुछ तो बहुत ही सामान्य थे, एकदम नॉर्मल, और कुछ जो है वो पक्की ईंटों से उनकी चिनाई की गई थी, यानी कुछ बहुत ही सुंदर तरीके से बनाए गए थे। इतिहासकार कहते हैं कि बनावट में ये जो विविधताएं पाई जा रही हैं, बनावट में ये जो डिफरेंसेस हैं, इनके आधार पे इस अनुमान पे पहुंचे हैं, इस निष्कर्ष पे कि हड़प्पा के समाज में भिन्नताएं मौजूद थी। यानी ये जो चिनाई से, ईंटों की चिनाई से बनाई हुई जो बुरिल्स थे, जो शवाधान थे, वो संभवतः उच्च जो वर्ग के लोग थे या जो पैसे वाले लोग थे उनके शवाधान रहे होंगे।
इसके अलावा शवाधानों में हमें पोट्रीज मिली हैं और ही साथ ही साथ ज्वेलरीज भी मिली हैं, यानी मिट्टी के बर्तन और आभूषण। मिट्टी के बर्तन और आभूषण जो हैं वो केवल पुरुष के साथ ही नहीं बल्कि महिलाओं के साथ भी प्राप्त हुए हैं, महिलाओं के शवों के साथ भी मिले हैं। इसका कंक्लूजन ये है कि हड़प्पाई समाज में पुरुष और महिलाओं दोनों के द्वारा ज्वेलरी पहनने का प्रचलन था। इसके अलावा हम देखते हैं हड़प्पा में 1980 के डिकेड में एक कब्रिस्तान में एक ताबूत मिला है जिसमें एक पुरुष की खोपड़ी यानी पुरुष की डेड बॉडी है, उसकी खोपड़ी के साथ बहुत सारी चीज़ें मिली हैं। उसमें आभूषण मिला है जिसमें सील यानी जो शंख होता है उसके छल्ले मिले हैं, जैस्पर के कुछ बीड्स मिले हैं और भी बहुत सारे छोटे-छोटे मनके प्राप्त हुए हैं। यानी ये किसी विशिष्ट व्यक्ति की कब्र कब्र थी, वो किसी विशिष्ट व्यक्ति का शव था जो समाज में विशेष महत्व रखता होगा, जिसके साथ बहुमूल्य चीज़ें दफनाई गई। इसके अलावा जो कालीबंगा है, राजस्थान का एक महत्वपूर्ण हड़प्पाई पुरास्थल, उस कालीबंगा में छोटे-छोटे राखदानियाँ मिली हैं और कुछ मिट्टी के बर्तन यानी पोटरी मिली है और हड्डियों के अवशेष मिले हैं। साथ ही साथ कुछ अन्य स्थानों पर तांबे का दर्पण यानी तांबे का मिरर मिला है, सीप और सुरमे लगाने की सलाइयाँ, सुरमे मतलब काजल लगाने की सलाइयाँ, तो कुछ इस तरह की चीज़ें भी प्राप्त हुई हैं। हड़प्पा वासियों का ये मानना है, हड़प्पा वासियों के मृतकों के साथ जो वस्तुएं मिली हैं उनके आधार पर पुरातत्वविदों का ये मानना है कि हड़प्पा वासियों का बहुमूल्य वस्तुएं दफनाने में कोई विश्वास नहीं था। मीन्स प्यारे बच्चों, आपको ज्ञात होगा कि हड़प्पा की एक समकालीन सभ्यता है मिस्र की सभ्यता। मिस्र की सभ्यता के जो पिरामिड हैं वो वर्ल्ड के सेवन वंडर्स में से एक है, जो हम सबको आश्चर्यचकित करते हैं। वहाँ जो विशिष्ट लोग थे, राजा और उसके परिवार के लोग, उनकी बॉडीज मम्मी को लेप लगाकर सुरक्षित रखा जाता था और उनके साथ बहुमूल्य वस्तुएं दफनाई जाती थी। उनका ये मानना था कि मृत्यु के बाद भी जीवन है और उस जीवन में संभवतः ये चीज़ें इनके काम आएंगी। लेकिन इसके विपरीत हड़प्पा के लोगों का ऐसा विश्वास नहीं था। तो ये क्वेश्चन आप ज़रूर याद रखिए, वन मार्क्स के लिए ये इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनता है। आगे देखिए, ये देखिए एक शव दिखाया हुआ है। शव के साथ कुछ धातु और कुछ मिट्टी के बर्तन आदि दिखाए हैं। ये शवाधान का उदाहरण है। ऐसे ही एक उदाहरण है आभूषणों का और कुछ मिट्टी के बर्तनों का। चलिए आगे हम दूसरी विधि देखते हैं। इतिहासकार द्वारा फॉलो की गई सेकंड स्टेप जो थी, सेकंड मेथड जो था, पूरा वस्तुओं का अध्ययन, द स्टडी ऑफ आर्टिफैक्ट्स, यानी पुरास्थलों की, हड़प्पा के पुरास्थलों की खुदाई में इन्हें बहुत सारी आर्टिफैक्ट्स, बहुत सारी प्राचीन वस्तुएं मिली हैं। उन वस्तुओं को दो बेसिस पे क्लासिफिकेशन किया गया है, दो आधार पे वर्गीकृत किया है। पहली वस्तु है उपयोगी वस्तुएं और दूसरी हैं विलासिता की। उपयोगी वस्तुएं वे वस्तुएं हैं जो हमारे दैनिक जीवन में काम आती हैं, जो सबके लिए अनिवार्य हैं, जो सामान्य वस्तुएं हैं, जो सर्वत्र पाई गई हैं आसानी से। विलासिता की वस्तुएं वो वस्तुएं हैं जो हमारे लिए अनिवार्य नहीं हैं, जो हमारे विलासिता के जीवन के लिए अनिवार्य हैं, जो हमारे आराम पसंद जीवन के लिए अनिवार्य हैं, जैसे ज्वेलरी वगैरह, जैसे अन्य चीज़ें। और ये जो विलासिता की चीज़ें हैं ये हड़प्पन साइट्स में एवरीवेयर नहीं पाई गई, बल्कि कुछ खास प्लेसेस, बड़ी जो साइट्स है, बिग साइट्स, वहीं ये मिली है। तो आइए हम स्टडी करते हैं। सबसे पहले हम देखते हैं उपयोगी वस्तुएं। तो उपयोगी वस्तुओं को हम दैनिक उपभोग की वस्तुएं भी कह सकते हैं। तो उपयोगी वस्तुओं में कौन सी वस्तुओं को शामिल किया? जब खुदाई में वस्तुएं मिली तो उनका क्लासिफिकेशन किया, तो उपयोगी वस्तुओं में कौन सी वस्तुएं रखी? वो वस्तुएं जो दैनिक उपभोग में प्रयोग की जाती हैं, जैसे अनाज या कोई चीज़ पीसने की चक्कियां हो गई, मृतभांड यानी मिट्टी के बर्तन, सुइयां आदि। इसके अलावा इन वस्तुओं को बनाने में जो कच्चा माल है वो बहुत ही सामान्य सा है, वो स्थानीय स्तर पे उपलब्ध है, उसे फॉरेन से कहीं से एक्सपोर्ट इंपोर्ट नहीं करना पड़ रहा। और बहुत ही सामान्य सी चीज़ें हैं जैसे पत्थर, मिट्टी आदि। तीसरी चीज़ है मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस, निर्माण शैली। इनकी निर्माण शैली बहुत ही इजी होती थी, आसानी से बनाया जाना संभव था। इनकी निर्माण प्रक्रिया ज़्यादा कठिन नहीं थी। इसके अलावा यहाँ ये जो चीज़ें हैं ये कौन सी बस्तियों में मिली हैं, कौन से क्षेत्रों में मिली हैं, क्या हड़प्पा की मेन बस्तियों में मिली हैं या सभी स्थानों पे मिली हैं? तो प्यारे बच्चों, दैनिक वस्तुएं वो हैं, उपयोगी वस्तुएं वो हैं जो हम प्रत्येक व्यक्ति को दैनिक उपभोग के लिए ज़रूरी हैं, जो उनका कच्चा माल इजीली हर जगह अवेलेबल है, सामान्य है, जो सरलता से बनाई जा सकती हैं और जो हड़प्पा की सभी बस्तियों पे इजीली अवेलेबल है।
इसके विपरीत हम दूसरा देखते हैं विलासिता की वस्तुएँ, यानी पुरा वस्तुओं की दूसरी कैटेगरी विलासिता की वस्तुएँ। तो जो विलासिता की वस्तुएँ हैं उसमें कौन सी वस्तुएँ रखी गई हैं? उसमें वो वस्तुएँ रखी गई हैं जो महँगी हैं या दुर्लभ है, जो कॉस्टली हैं, जिनका डे टू डे लाइफ से कोई लेना देना नहीं है, जो हमारे जीवन को विलासी बनाने के लिए प्रयोग की जाती है। जिनका दूसरा पॉइंट है, जिनका कच्चा माल जो है वो स्थानीय स्तर पे उपलब्ध नहीं है, जो या तो किसी दूसरे स्थान से या दूर देशों से इंपोर्ट किया जा रहा है, मंगाया जा रहा है। तीसरा पॉइंट ये है कि उनका जो मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस है, निर्माण शैली, ये निर्माण शैली बहुत ही जटिल है, उनको बनाना आसान बिल्कुल भी नहीं है। जैसे कि फयांस, फयांस पे वन मार्क्स का क्वेश्चन बन सकता है, तो आइए हम फयांस को देखें। फयांस क्या है? फयांस जो है, आपको ध्यान है कि हड़प्पा के लोकेशन क्या है? भारत का उत्तर और पश्चिमी जो क्षेत्र है, थार के रेगिस्तान वाला, वो थार के रेगिस्तान वाला जो क्षेत्र है उसके साथ लगा पाकिस्तान का क्षेत्र है। तो बेसिकली इस पूरे क्षेत्र, ये रेगिस्तानी क्षेत्र है और यहाँ जो बालू रेत है वो पाई जाती है। तो हम देखें फयांस को कि फयांस क्या है। फयांस रेत या बालू मिट्टी जो है उसको लें, उसमें कुछ रंग मिलाते थे और उसमें गोंद जैसा चिपचिपा पदार्थ मिलाते थे, फिर उससे वस्तुएँ बनाते थे उस मिश्रण से और वस्तुओं को पकाया जाता था। तो ये जो पूरा प्रोसेस है, इस पूरे प्रोसेस को बनाना बहुत ही मुश्किल था, इसे फयांस कहा गया। <clears throat> तो फयांस से बनाना बहुत मुश्किल था। फयांस से हमें बहुत सारी चीज़ें मिली हैं, वो हम आगे देखेंगे। तो विलासिता की जो वस्तुएँ हैं वो बेसिकली जो मेन प्लेसेस थे, मेन स्थल थे, हड़प्पा, मोहनजोदड़ो, ऐसे ही बस्तियों में विलासिता की वस्तुएँ मुख्यतः प्राप्त हुई हैं। अब पुरातत्वविदों के सामने एक अपवाद है। क्या अपवाद है? कि रोजमर्रा यानी दैनिक जीवन के लिए प्रयोग में लाए जाने वाली तकलियां जो सूत काटने के लिए प्रयोग होती हैं, वो फयांस जैसे दुर्लभ पदार्थ से बनी है। यानी फयांस रेत नहीं है, रेत के मिक्सचर से तैयार किया गया जो पदार्थ है उसे कहा गया फयांस, जो बहुत ही जटिल था इसलिए इसे दुर्लभ कहा गया। तो इतिहासकार इसमें इसे एक्सेप्शन में रखते हैं। क्यों? क्योंकि फयांस की बनी हुई चीज़ें जो हैं <clears throat> वो केवल और केवल खास बस्तियों में मिली हैं, लेकिन ये जो फयांस है, इसका कच्चा माल रेत जो है, वो रेत इजीली अवेलेबल था। तो आप समझिए कि कच्चे माल की दृष्टि से ये है दैनिक वस्तुएँ यानी उपयोगी वस्तुओं में, जबकि निर्माण प्रक्रिया और प्राप्ति स्थल की दृष्टि से ये है विलासिता की वस्तुओं में। तो इतिहासकार ये समझ नहीं पाए हैं, यह भी उनके लिए पहेली है कि वो फयांस से बनी जो चीज़ें हैं उनको बेसिकली किस कैटेगरी में रखें। तो आइए, इतिहासकार जो है उन्होंने इन दोनों तरीकों से, दो तरीके, एक है पुरावस्तुओं का अध्ययन जिसमें दो कैटेगरी हैं, सामान्य वस्तुएँ और विलासिता की वस्तुएँ, और दूसरी कैटेगरी है शवाधानों का अध्ययन। इन दोनों ही प्रकार से जो भी सूचनाएँ एकत्र की हैं उसके आधार पे पुरातत्वविद इस निष्कर्ष पे पहुँचते हैं कि हड़प्पा के समाज में सामाजिक और आर्थिक भिन्नताएँ मौजूद थी। यानी उन्होंने बताया है कि समाज में कुछ विशिष्ट वर्ग थे। जैसे उन्होंने बताया कि कालीबंगा में जो साक्ष्य मिले हैं, ऐसा माना जाता है कि पुरोहित जो वर्ग है वो दुर्ग के ऊपरी हिस्से में रहता था और जो निचला हिस्सा है वहाँ हमें जो अग्निवेदियाँ मिली हैं, संभवतः धार्मिक अनुष्ठान वो वहाँ ऑर्गेनाइज करता था। और जो कब्रों के अलग-अलग साइज मिले हैं, उनकी बनावट में अंतर मिले हैं, उनमें जो चीज़ें मिली हैं, किसी में सामान्य मिट्टी के बर्तन, किसी में बहुमूल्य आभूषण मिले हैं, इन सब के आधार पे इतिहासकार ये मानते हैं कि हड़प्पा के जो लोग हैं उनमें सामाजिक और आर्थिक भिन्नताएँ मौजूद थी। बहुत सारे पहलू हैं, जैसे जो नगर है उसकी छोटी बड़ी बस्तियाँ, कि नगर का डिवीज़न इस तरह से किया गया कि नगर दुर्ग और निचला नगर, नगर दुर्ग में विशिष्ट इमारतें हैं जबकि निचले नगर में सामान्य हैं। हाँ, शवाधानों में कुछ चीज़ें मिली हैं और इसी प्रकार से पूरा जो वस्तुएँ हैं उनसे। तो प्यारे बच्चों, कुल मिलाकर इतिहासकार इस निष्कर्ष पे पहुँचे हैं कि हड़प्पा के सामाजिक और आर्थिक जीवन में भिन्नताएँ मौजूद थी। ये देखिए, पूरा वस्तुओं में एक तांबे का दर्पण मिला है, जो तांबे का मिरर, और ये फयांस से बनी हुई वस्तु है। तो इस पूरे स्लाइड का सारांश ये है कि पुरातत्वविद हड़प्पा के लोगों के सामाजिक आर्थिक भिन्नता मौजूद है या नहीं, इसको जानने के लिए दो विधियों का प्रयोग करते हैं।
एक विधि है पुरावस्तुओं का अध्ययन और दूसरी विधि है शवाधानों का अध्ययन। इन दोनों विधियों के माध्यम से उन्होंने अंतर पाया। उन्होंने कब जो कब्र बनी हुई हैं उनके स्ट्रक्चर, उनमें मिलने वाली वस्तुओं का अंतर पाया। उन्होंने जो पुरावस्तुएं मिली हैं उनके निर्माण शैली, उनकी संख्या, उनके प्राप्ति स्थल में अंतर पाया और इस निष्कर्ष पे पहुँचे कि हड़प्पा जो है उसके आर्थिक और सामाजिक जीवन में भिन्नताएं मौजूद थी।